Hello everyone. Now we will continue chapter 11 of Hindi grammar. So student, come on page number 73. देखिए फ़र्स्ट है आपका भूतकाल। जैसे कि आपने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि टेंस यानी काल जो होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं? थ्री टाइप के होते हैं। भूतकाल, वर्तमान काल और लास्ट है आपका भविष्यत काल। तो फ़र्स्ट आपको यहाँ दिया हुआ भूतकाल। भूतकाल अर्थात बीता हुआ समय। क्रिया के जिस रूप से ये बोध हो कि कार्य बीते हुए समय में हुआ है, उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे देखिए आपको यहाँ दिया हुआ है, उदिता ने पेड़ लगाया, श्री राम ने रावण को मारा था, और थर्ड है हमने कल खरीदारी की। सो स्टूडेंट ये जो वर्क है यानी ये काम जो भी क्रिया है यहाँ पर हो चुकी है, यानी यहाँ पर ये क्या होगा, पास्ट टेंस होगा। देखिए इन वाक्यों में लगाया, मारा था, खरीदारी की शब्दों से क्रियाओं के बीत चुके समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये भूतकाल की क्रियाएँ हैं। स्टूडेंट अब है आपका सेकंड वर्तमान काल। वर्तमान मीन्स चल रहा टाइम, जो चल रहा समय है आपका यानी प्रेजेंट टाइम, तो वो होगा आपका वर्तमान काल। वर्तमान अर्थात चल रहा समय। क्रिया के जिस रूप से ये बोध हो कि कार्य अभी हो रहा है उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे देखिए फर्स्ट आपको दिया दिया हुआ है चिराग सो रहा है। सेकंड है आपका भारतीय टीम अच्छा खेलती है। और थर्ड है आपका रोहित को आम खाना पसंद है। सो स्टूडेंट इन वाक्यों में सो रहा है, खेलती है, पसंद है शब्दों से क्रिया के चल रहे समय में अभी भी होने का बोध हो रहा है, अतः ये वर्तमान काल की क्रियाएँ हैं।